दोस्तों यहां पर आप दे सकते हैं मैंने अपने Samsung के मुबाईल के जो स्क्रीन है वो मैंने अपने MI के TV के साथ में connect कर रखा है तो अगर आप भी अपने Samsung के मुबाईल के स्क्रीन अपने TV के साथ में connect करना सीखना चाते हैं तो इसके लिए आपको दो बातों का ध्यान देना, आपके TV के साथ में कोई भी सेटप बोक्स यादिश तिवी connect नहीं होना चाहिए अपने mobile का यहां पर आपको on कर लेना है data और hotspot यहां पर भी आप दे सकते हैं मैंने अपने mobile का data और hotspot यहां पर मैंने on कर लिया है और अब हमें अपने tv में जो internet है उसको connect करना है तो हम किस तरीके से अपने tv में internet connect करेंगे चलिए वो भी बता देते हैं अब यहां से हम अपन आपने टीवी में इंटरनेट कनेक्ट करना सीख सकते हैं जैसा कि अभी आप वहाँ पर देख सकते हैं हमारे टीवी में इंटरनेट जो है कनेक्ट हो जुगा है तो इस तरीके से सबसे पहले आपको अपने टीवी में इंटरनेट कनेक्ट कर लेना है उसके बाद में अब हमें दुबारा से अपने mobile में आना है और यहाँ पर हमें इसे close कर देना है उसके बाद में यहाँ पर हमें play store application open करना है play store application open करने के बाद में यहाँ पर हमें एक application install करना है जिसका नाम है google home application तो इस application को आपको install कर लेना है यहाँ पर मैंने application का नाम बता दिया तो बहुत लोग जो इस वीडियो को skip कर देंगे लेकिन आपको इस वीडियो को complete watch करना है तभी आप अपने mobile का जो screen है वो आप अपने TV के साथ में share करना सीख पाएंगे उसके बाद में simply आपको open पे click कर देना है यह गूगल का अपनी application है तो यहाँ पर आप बेजीजाक email id select कर सकते हैं उसके बाद में simply आपको ok कर देना है जैसे आप ok करेंगे उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरीकी का user interface दिखाई देगा अब जहाँ पर आपको simply device वाले option पे click कर देना है जैसे आप device वाले option पे click करेंगे जो आपका device वह यहाँ पर आपको so हो जाएगा जैसे मेरा यहाँ पर दीख रहा है त्वी simply हमें इस पर click कर देना है अब जैसे आप इस पर click करेंगे उसके बाद में यहाँ पर आपको एक option मिलता है cast my screen का simply आपको cast my screen वाले option पे किलिक कर देना है उसके बाद में cast screen वाले option पे आपको किलिक कर देना है उसके बाद में simply आपको start ना वाले option पे किलिक कर देना है अब जैसे आप start ना वाले option पे किलिक करेंगे तुरंत वहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे मुबाइल को जो स्क्रीन है वो हमारे टीवी के साथ में सेर हो चुका है अब यहां से हम कुछ भी करेंगे अपने मुबाइल में तो उसका जो प्रिवियो है वो हमारे टीवी में दिखाई देगा